दोस्तों, स्वदेशी अभियान के तहत भारत ने अब हल्के टैंक बनाने में भी सफलता हासिल कर ली है। गुजरात के सूरत में स्वदेशी लाइट टैंक का सफल परीक्षण भी हो चुका है, जिसे नाम दिया गया है जोरावर। सभी परीक्षणों से गुजरने के बाद इसे साल 2027 तक सेना में शामिल किया जा सकता है। रूस यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध से सबक लेते हुए इसमें लोइटरिंग म्यूनिशन यूएसबी भी जोड़ा गया है। इस हल्के टैंक को ऊंचाई वाले इलाकों लद्दाख और गलवान घाटी में भी तैनात किया जा सकता है। आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं कि इस टैंक की खासियत क्या है और आखिर किन किन देशों के पास ऐसे टैंक हैं। दोस्तों, जोरावर टैंक को भारत में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने लार्सन एंड टुब्रो के साथ मिलकर बनाया है। लार्सन एंड टुब्रो सूरत स्थित हजीरा प्लांट में इसकी टेस्टिंग की गई। डीआरडीओ के प्रमुख ने बताया कि सेना को शुरू में उनसठ जोरावर टैंक दिए जाएंगे और धीरे धीरे कर इनकी संख्या दो सौ पचानवे तक हो जाएगी। उन्होंने बताया कि केवल ढाई साल में 25 टन वजन वाला ये टैंक डिजाइन कर इसका पहला प्रोटोटाइप भी बना लिया गया और अब इसकी टेस्टिंग भी शुरू कर दी गई है। ये छह महीनों में डेवलपमेंट टेस्टिंग के दौर से गुजरेगा। ये टैंक हल्का होने के बावजूद ये पूरी तरह से बख्तरबंद टैंक है। वजन कम होने के कारण इसे दुर्गम से दुर्गम रास्तों से ले जाया जा सकता है। जरूरत पड़ने पर प्लेन से इसे एक से दूसरी जगह पर कम समय में पहुंचाया जा सकता है। हजारों फुट की ऊंचाई, उबड़ खाबड़ और बीहड़ पहाड़ी पर भी इसे आसानी से चढ़ाया जा सकता है। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि इसकी मारक क्षमता में किसी प्रकार की कोई कमी होगी। जोरावर की मारक क्षमता इतनी अधिक है कि बड़े से बड़े टैंक पर यह भारी पड़ सकता है। आपको बता दें कि यह स्वदेशी टैंक पूरी तरह से ड्रोन एकीकरण के साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से भी लैस है। इसमें सक्रिय सुरक्षा प्रणाली के साथ हर तरह की अत्याधुनिक जरूरतें हैं और अत्याधुनिक तकनीक का इस्तेमाल किया गया है, जिससे दुश्मनों को मात दी जा सके। इसमें 105 मिलीमीटर की गन लगी हुई है, जिससे एंटी टैंक मिसाइलें दागी जा सकती हैं। मिसाइल सिस्टम के अलावा इसमें मुख्य तोप तो है ही, दूसरे हथियार चलाने का सिस्टम भी है। इसमें मॉड्यूलर एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर है और साथ में एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम भी लगाया गया है, जो जोरावर को दुश्मनों के हमले से सुरक्षित रखेगा। बेहतर मोबिलिटी के लिए जोरावर में मिनिमम तीस एचपी टन का पावर टू वेट रखा गया है। आइए तो जानते हैं कि इस टैंक की जरूरत क्यों पड़ी। दोस्तों, साल 2020 में चीनी सैनिकों ने दादागिरी दिखाई तो गलवान में उसे मुंह की खानी पड़ी थी। गलवान में चीन की सेना पेंगोंग झील की उत्तरी सीमा की ओर बढ़ रही थी, तभी भारतीय सेना ने पंद्रह हजार फुट की ऊंचाई वाली चोटियों पर अपना झंडा गाड़कर उसको पीछे धकेल दिया था। यही नहीं, इतनी ऊंचाई पर भी 200 से ज्यादा टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी टू टैंक तैनात किए गए थे। भारी होने के कारण इनको गलवान तक पहुंचाना थोड़ा मुश्किल लगा, इसलिए जोरावर जैसे टैंक की जरूरत महसूस हो रही थी। चीन ने अपने कम वजन वाले J T Q type fifteen tank Galwan घाटी में तैनात कर रखे हैं, जिनका मुकाबला अब जोरावर करेगा। हल्का होने के कारण इसे हजारों फुट की ऊंचाई, उबड़ खाबड़ और बीहड़ पहाड़ी पर भी आसानी से चढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा रास्ता न होने पर Indian Airforce के सी सत्रह ग्लोब मास्टर से भी एक बार में दो जोरावर टैंक ले जाकर तैनात किए जा सकते हैं। चलिए तो ये भी जान लेते हैं कि भारत के अलावा और किन देशों में ऐसे टैंक मौजूद हैं। दोस्तों, डीआरडीओ की जानकारी के मुताबिक टैंक आमतौर पर तीन अलग अलग तरह के होते हैं।
ये तीनों श्रेणियां वजन के आधार पर होती हैं। इनमें भारी टैंक, मध्यम टैंक और हल्के टैंक शामिल हैं। इन टैंकों की अपनी अपनी अलग भूमिका है। एक टैंक सुरक्षा के लिए होता है तो दूसरा आक्रमण के लिए। हल्के टैंक वास्तव में सुरक्षा और हमले दोनों की मिश्रित भूमिका निभाते हैं। इसलिए आज दुनिया भर के कई देश हल्के टैंकों का निर्माण कर रहे हैं। इनमें अमेरिकी समेत पश्चिमी देश शामिल हैं, तो रूस और चीनी भी ऐसे टैंकों का निर्माण कर रहे हैं। अमेरिका, रूस और चीन के ऐसे हल्के टैंकों पर दुनिया के कई देशों की निर्भरता है। गलवान में तैनात किए गए चीन के जे टी क्यू फिफ्टीन टैंक ऐसे ही हल्के टैंकों की श्रेणी में शामिल है, जिसका वजन तैंतीस टन से छत्तीस टन के बीच है। ये चीनी टैंक चौदह हजार फुट की ऊंची पहाड़ी घाटियों में आसानी से काम करते हैं। इसमें लगे एक हज़ार हॉर्स पावर के नोरिनको इंजन तीस हॉर्स पावर प्रति टन से अधिक का पावर जनरेट करते हैं। कम ऑक्सीजन और ऊंचाई वाले इलाकों के लिए यह पावर पर्याप्त है। अब भारत का जोरावर इससे भी हल्का होगा और इतनी ही पावर जनरेट करेगा। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।